नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम लोग भारतीय राज्य व्यवस्था में राष्ट्रपति के पद के बारे में और राष्ट्रपति के निर्वाचन, उनकी शक्तियाँ और राज्य व्यवस्था में वर्णित इनके पद के बारे में जानकारी लेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. संविधान के भाग पाँच के अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक संघ की कार्यपालिका का वर्णन किया गया है। संघ की कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल और महान्यायवादी शामिल होते हैं। राष्ट्रपति भारत का राज्य प्रमुख होता है। वह भारत का प्रथम नागरिक भी होता है और राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुदृढ़ता का प्रतीक भी होता है। अब बात करते हैं राष्ट्रपति के पद के बारे में। इसका वर्णन अनुच्छेद बावन में किया गया है। संविधान के अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। हमारे संविधान की योजना में राष्ट्रपति का पद सर्वाधिक सम्मान, गरिमा और प्रतिष्ठा का है। वह राज्य का अध्यक्ष होता है। राज्य का अर्थात राष्ट्र का। यह कहना गलत होगा कि वह केवल नाम मात्र का या नामधारी अध्यक्ष होता है। संविधान सभा में नेहरू ने कहा था कि उद्देश्य यह नहीं है कि भारत के राष्ट्रपति को केवल नाम मात्र का अध्यक्ष बनाया जाए। संघ की समूची कार्यपालिका शक्ति उसमें निहित होती है और उसका प्रयोग वह संविधान के अनुसार सीधे स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करता है। अब है राष्ट्रपति के कार्य और शक्तियाँ, जिसका वर्णन अनुच्छेद तिरपन में किया गया है। अनुच्छेद तिरपन के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है और वह इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करता है। अधीनस्थ प्राधिकारियों से तात्पर्य यह है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल निहित सदस्यों द्वारा अपनी शक्तियों का प्रयोग करता है और भारत सरकार की समूची कार्यपालिका कार्रवाई राष्ट्रपति के नाम से की जाती है। राष्ट्रपति द्वारा प्रयोग की जाने वाली शक्तियाँ व किए जाने वाले कार्य ये हैं, जिसमें कार्यकारी शक्तियाँ, विधायी शक्तियाँ, वित्तीय शक्तियाँ, न्यायिक शक्तियाँ, कूटनीतिक शक्तियाँ, सैन्य शक्तियाँ और आपातकालीन शक्तियाँ शामिल हैं। कार्यकारी शक्तियों में भारत सरकार के सभी शासन संबंधी कार्य उसके नाम पर किए जाते हैं। वह नियम बना सकता है ताकि उसके नाम पर दिए जाने वाले आदेश और अन्य अनुदेश वैध हों। वह ऐसे नियम बना सकता है जिससे केंद्र सरकार सहज रूप से कार्य कर सके और मंत्रियों को उनके कार्य सहजता से वितरित हो सके।
राष्ट्रपति प्रधानमंत्री तथा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। वह सभी उसके प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं। राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करता है और उसके वेतन का निर्धारण करता है। महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर कार्य करता है। वह भारत के महानियंत्रक व महालेखा परीक्षक, मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों और संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य, राज्य के राज्यपालों, वित्त आयोग के अध्यक्ष व सदस्य सभी की नियुक्ति करता है। वह किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकता है। उसे अनुसूचित क्षेत्रों तथा जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन की शक्तियाँ प्राप्त हैं। अगला है विधायी शक्तियाँ। राष्ट्रपति भारतीय संसद का एक अभिन्न अंग है। उसे विधायी शक्तियाँ प्राप्त है। विधायी शक्तियों में वह संसद की बैठक बुला सकता है या कुछ समय के लिए स्थगित कर सकता है और लोकसभा को विघटित भी कर सकता है। वह संसद के संयुक्त अधिवेशन का आह्वान कर सकता है, जिसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। वह प्रत्येक चुनाव के बाद तथा प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन को संबोधित करता है। अब बात करते हैं वित्तीय शक्तियों के बारे में। वित्तीय शक्तियों में धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से ही संसद में प्रस्तुत किया जा सकता है। वह वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसे केंद्रीय बजट भी कहते हैं, संसद के समक्ष रखता है। अनुदान की कोई भी मांग उसकी सिफारिश के बिना नहीं की जा सकती है। वह राज्य और केंद्र के मध्य राजस्व के बंटवारे के लिए प्रत्येक पाँच वर्ष में एक वित्त आयोग का गठन करता है। अगला है न्यायिक शक्तियाँ। न्यायिक शक्तियों में वह उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और उच्चतम न्यायालय व उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। वह उच्चतम न्यायालय से किसी विधि या तथ्य पर सलाह ले सकता है, लेकिन उच्चतम न्यायालय की यह सलाह राष्ट्रपति पर बाध्यकारी नहीं होगी। वह किसी अपराध के लिए दोष सिद्ध किसी व्यक्ति के लिए दंडादेश को निलंबित, माफ या परिवर्तित कर सकता है या दंड में क्षमादान, प्राणदान, स्थगित, राहत या माफ़ी प्रदान कर सकता है। अब बात करते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में, जिसका वर्णन अनुच्छेद चौवन में किया गया है। राष्ट्रपति का निर्वाचन जनता प्रत्यक्ष रूप से नहीं करती, बल्कि एक निर्वाचन मंडल के सदस्य द्वारा उसका निर्वाचन किया जाता है। निर्वाचन मंडल में संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली व पुदुचेरी के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं।
निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य, राज्य विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य, राज्य विधान परिषदों सदस्य निर्वाचित या मनोनीत होते हैं जो, और दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेते। संविधान में यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में विभिन्न राज्यों का प्रतिनिधित्व समान रूप से हो, साथ ही राज्यों तथा संघ के मध्य भी समानता हो। इसे प्राप्त करने के लिए राज्य विधानसभाओं और संसद के प्रत्येक सदस्य के मतों की संख्या में निर्धारण करने के लिए फॉर्मूला बनाया गया है। जैसे यहाँ पर एक विधायक के मत मूल्य का फॉर्मूला दिया हुआ है, जिसमें एक विधायक का मत मूल्य उसके राज्य की कुल जनसंख्या बटे राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य गुणे एक बटा एक हज़ार होता है। इसी प्रकार एक सांसद का मत मूल्य सभी राज्यों के विधायकों के मतों की कुल मूल्य बटे संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या है। अब बात करते हैं राष्ट्रपति का निर्वाचन पद्धति, जिसका वर्णन अनुच्छेद 55 में किया गया है। राष्ट्रपति का चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान द्वारा होता है। किसी उम्मीदवार को राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचित होने के लिए मतों का एक निश्चित भाग प्राप्त करना आवश्यक होता है। इसमें कुल वैध मतों का हाफ प्लस वन वोट हासिल करना होता है, अर्थात कुल वैध मतों का 50 प्रतिशत प्लस एक वोट हासिल करना होता है। निर्वाचक मंडल के प्रत्येक सदस्य को केवल एक मत पत्र दिया जाता है। मतदाता को मतदान करते समय उम्मीदवारों के नाम के आगे अपनी वरीयता आदि अंकित करनी होती है।
इस प्रकार मतदाता उम्मीदवारों की उतनी वरीयता आदि दे सकता है जितने उम्मीदवार होते हैं। पहले चरण में प्रथम वरीयता के मतों की गणना होती है। यदि उम्मीदवार निर्धारित मत प्राप्त कर लेता है तो वह निर्वाचित घोषित हो जाता है, नहीं तो मतों के स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू की जाती है। प्रथम वरीयता प्राप्त न्यूनतम प्राप्त करने वाले उम्मीदवार के मतों को रद्द कर दिया जाता है और इसके द्वितीय वरीयता के मत अन्य उम्मीदवारों के प्रथम वरीयता के मतों में स्थानांतरण कर दिया जाता है। इसका मतलब यह है कि जो उम्मीदवार प्रथम वरीयता सबसे कम प्राप्त करता है, उसके मतों को रद्द कर दिया जाता है और उसके मतों में प्राप्त द्वितीय वरीयता को प्रथम वरीयता मान लिया जाता है। इसी प्रकार क्रम अपनाया जाता है। ये प्रक्रिया तब तक चलती है जब तक कि उम्मीदवार निर्धारित मत प्राप्त नहीं कर लेता।
राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित सभी विवादों की जाँच और फैसले उच्चतम न्यायालय में होते हैं। अब बात करते हैं राष्ट्रपति के पद की अवधि के बारे में। इसका वर्णन अनुच्छेद छप्पन में किया गया है। राष्ट्रपति की पदावधि उसके पद धारण करने की तिथि से पाँच वर्ष तक होती है। वह अपनी पदावधि में किसी भी समय अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को दे सकता है। इसके अलावा उसे कार्यकाल पूरा होने के पूर्व महाभियोग चलाकर भी उसके पद से उसे हटाया जा सकता है। जब तक नया राष्ट्रपति पद ग्रहण न कर ले, तब तक राष्ट्रपति अपने पाँच वर्ष के कार्यकाल के उपरांत भी पद पर बना रह सकता है। वह इस पद पर पुनः निर्वाचित भी हो सकता है। वह कितनी ही बार पुनः निर्वाचित हो सकता है, इसके बारे में संविधान में वर्णित नहीं किया गया है। हालाँकि अमेरिका में एक व्यक्ति दो बार से अधिक राष्ट्रपति नहीं बन सकता। अब है राष्ट्रपति का पुनर्चुनाव के लिए अर्हता। इसका वर्णन अनुच्छेद सत्तावन में किया गया है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि एक व्यक्ति कितनी भी बार राष्ट्रपति बन सकता है, इसकी कोई तय सीमा नहीं है। अब बात करते हैं राष्ट्रपति की योग्यता के बारे में, जिसका वर्णन अनुच्छेद अट्ठावन में किया गया है। राष्ट्रपति बनने के लिए, राष्ट्रपति पद के लिए वह भारत का नागरिक होना आवश्यक है। वह पैंतीस वर्ष की आयु, वह पैंतीस वर्ष की आयु को पूर्ण कर चुका हो। वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए योग्य हो और वह किसी भी लाभ के पद पर न हो। लाभ के पद से वह संघ सरकार में या किसी राज्य सरकार में या किसी स्थानीय प्राधिकरण में या किसी सार्वजनिक प्राधिकरण में लाभ के पद पर न हो। एक राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या किसी राज्य का राज्यपाल, संघ या राज्य के मंत्री किसी लाभ के पद पर नहीं माने जाते। इस प्रकार वह राष्ट्रपति के पद के लिए योग्य माने जाते हैं। अब बात करते हैं राष्ट्रपति कार्यालय की दशाओं के बारे में और इसका वर्णन अनुच्छेद उनसठ में किया गया है। 2008 में संसद ने राष्ट्रपति का वेतन पचास हज़ार से बढ़ाकर डेढ़ लाख रुपए प्रतिमाह और पेंशन उसके मासिक वेतन की आधी प्रतिमाह कर दी थी। इसके अलावा उसे सुसज्जित आवास, फ़ोन की सुविधा, कार, चिकित्सा सुविधा और यात्रा की सुविधा प्रदान की जाती है और सचिवालयी स्टाफ प्रदान किया जाता है।
इसके बाद है राष्ट्रपति के शपथ का वर्णन, जिसका वर्णन अनुच्छेद साठ में किया गया है। राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम न्यायाधीश द्वारा राष्ट्रपति को पद की शपथ दिलाई जाती है। इसके बाद अनुच्छेद इकसठ में लिखा है, बताया गया है राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया को। राष्ट्रपति पर संविधान का उल्लंघन करने पर महाभियोग चलाकर उसे पद से हटाया जा सकता है। हालाँकि संविधान में संविधान का उल्लंघन वाक्य को परिभाषित नहीं किया गया है। महाभियोग के आरोप संसद के किसी भी सदन में प्रारंभ किए जा सकते हैं। इन आरोपों पर सदन में एक चौथाई सदस्य के हस्ताक्षर होने चाहिए और राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले नोटिस देना आवश्यक है। महाभियोग का प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से पारित होने के बाद यह दूसरे सदन में भेजा जाता है, जिसमें इन आरोपों की जाँच होती है। राष्ट्रपति को इसमें उपस्थित होने और अपना प्रतिनिधित्व कराने का अधिकार होता है। और यदि दूसरा सदन इन आरोपों को सही पाता है और महाभियोग प्रस्ताव को दो तिहाई बहुमत से पारित कर देता है तो राष्ट्रपति को विधेयक पारित होने की तिथि से उसके बाद हटाया जा सकता है। इस प्रकार महाभियोग संसद की एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया मानी जाती है। यहाँ पर दो बातें ध्यान देने लायक है कि सदन के दोनों सदनों के नामांकित सदस्य जिन्होंने राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लिया था, वे लोग महाभियोग में भाग ले सकते हैं। और इसके अलावा राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली व पुदुचेरी केंद्र शासित राज्य विधानसभाओं के सदस्य इस महाभियोग प्रस्ताव में भाग नहीं लेते हैं, जिन्होंने राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लिया था। अभी तक किसी भी राष्ट्रपति पर महाभियोग नहीं चलाया गया है। अब बात करते हैं राष्ट्रपति पद की रिक्ति की पूर्ति के लिए चुनाव कराने का समय। इसका वर्णन अनुच्छेद बासठ में किया गया है। इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रपति की पाँच वर्ष की पदावधि समाप्त होने के बाद नए राष्ट्रपति के लिए चुनाव करा लेना अति आवश्यक है। यदि राष्ट्रपति का पद मृत्यु, त्यागपत्र, महाभियोग चलाकर या किसी अन्य कारण से रिक्त होता है तो उसको भरने के लिए चुनाव छः माह के भीतर करा लेना चाहिए। यहाँ पर लिस्ट है जो अभी तक हमारे राष्ट्रपति बने हैं हमारे देश के। इसका आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। और वर्तमान में हमारे देश के राष्ट्रपति ram nath kovind जी हैं। तो ये था राष्ट्रपति के बारे में अनुच्छेदवार वर्णन। अगले वीडियो में हम लोग राष्ट्रपति के वीटो पावर के बारे में जानेंगे। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.